इस्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अपूर मिश्रा तीम इंडिया जिस होटल में आस्टेलिया में ठहरी है चौथे टेस्ट मैच के लिए ब्रसबेन में उस होटल में इतनी घटिया सुविधाय टीम इंडिया के लिए मोहिया कराए गई हैं जो ये बताता है कि क्रिकेट आस्टेलिया कितनी नीचता पर उतराया है वो जीत नहीं पा रहा है तो जीत हार की खीट जो है ना वो किस तरीके से निकाली जा रही है सोचिए इतने बड़े बड़े बोर्ड करोडो रुपे की आंदनी होती है हर महीने ऐसे बोर्ड के पास टीम इंडिया को एक धंके होटल में ठहराने तक का इंतजाम नहीं है जी हाँ टीम इंडिया ने बखाइदा मैनेजमेंट ने बी सी सी आई को इस बारे में शिकायत की है कि जिस होटल में ब्रिश्बेन में वो ठहरे हैं उसमें रूम सर्विस तक नहीं है हाउसकीपिन तक नहीं है इसके अलावा स्विमिंग पूल में जाने की ज्वाज़त नहीं है जिम भी अंतराश्ट्रिय लेवल का नहीं है बहुत ही घटिया एक तरीके से वहाँ पर जितरी भी इंतजाम किये गए हैं सब बहुत ही जादा घटिया इस तरके हैं जिसके बाद BCCI के देक्स सौरफ गांगली सचीव जैशाह ये तमाम लोगों ने क्रिकेट ऑस्टेलिया से बात की है और क्रिकेट ऑस्टेलिया ने क्रिकेट बोर्ड ने ये भरोसा दिलाया है कि टीम इंडिया को वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने दी जाएगी एक BCCI के जो सूत्र है उन्होंने ये बताया है कि होटल में रूम सर्विस या हाउस कीपिंग नहीं है जिम भी अंतराश्टी इस तरका नहीं है स्विमिंग पूल में भी नहीं जा सकते चेक-इन के समय इन सारी सोविधाओं का बादा किया गया था टीम इंडिया से लेकिन इनमें से कुछ भी नहीं दिया गया है अब इसके बाद उन से ये पूछा गया कि क्या खिलाडियों को आपस में मिलनी के अरुमती है क्योंकि बहुत ही जादा वहाँ पर क्वारंटीन के सख्त नियम है और दोनों टीमों के लिए समान नियम है जिसके बाद उन्होंने बताया कि हाँ एक टीम रूम दिया गया है पूरी टीम को होटल के भीतर वो एक दूसरे से वहाँ पर मिल सकते हैं और इसके अलावा मैनेजर से जब पूचा गया कि आर आप लोगों ने क्रिकेट ऑस्टेलिया के सामने शिकायत नहीं की तो उन्होंने कहा कि जब मैनेजर को शिकायतों से अगबत कराये गया तो उसने कहा कि दोनों टीमों के लिए समान नियम है सिर्फ एक टीम के लिए प्रत कम यार सुविधाएं तो हो हाउस कीपिंग हो रूम सर्विस हो साफ सुथरे रूम हो जो एक बेसिक नीड्स होती है कम से कम वो तो हो यार वो भी नहीं है जिसकी वज़े से फिर खिलाडियों ने शिकायत की है और अब बीसी सी आई को इस मामले में दखल देना पड़ा है देखते हैं तखल देने के बाद क्या होता है क्या होटल बदला जाता है यहां पर वो जो सुविधाएं नहीं है उन्हें मुहया करवाया जाता है आप क्या सोचने इस खबर पर बताएगा वीडियो को शेयर कीजिए का चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का बहुत बहुत